हे व्हाट्सअप गाइस तो अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है, ये वीडियो आपके लिए है। आप सारे न्यूट्रिशन ले रहे हो, सारे सप्लीमेंटेशन ले रहे हो, जिम भी कर रहे हो, बट स्टिल आपको हेयर फॉल की दिक्कत आ रही है, क्यों? तो इस वीडियो में मैं वो तीन मिस्टेक्स बताऊंगा जो आप डेली कर रहे हो जिम में, जिसकी वजह से आपको हेयर फॉल की दिक्कत हो रही है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, प्लीज मैं चाहता हूं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज मुझे आप सपोर्ट करना जैसे आप मुझे इंस्टाग्राम पे सपोर्ट कर रहे हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो।
तो ये मिस्टेक बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। जब भी हम वर्कआउट या एक्सरसाइज करते हैं, उसके बाद जब हम रेस्ट लेते हैं तो हम उन्हीं हाथों से अपने बालों को सेट करने लग जाते हैं, टच करते हैं, जिससे हमारे जो हाथ में जर्म्स होते हैं वो डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं हमारे हेयर से, जिसकी वजह से हमें हेयर प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो कोशिश करें ये आप ना करें, वर्कआउट के बाद करें, वर्कआउट के बीच में ना करें तो ज़्यादा सही है। ये मिस्टेक भी बहुत ज़्यादा कॉमन है। जब भी हम सीटेड एक्सरसाइज करते हैं तो हम कोई प्रोटेक्शन यूज़ नहीं करते हमारे बालों के लिए। इससे क्या होता है कि जो सीट पे जर्म्स होते हैं वो डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं आपके बालों के साथ, जिससे आपको बालों की प्रॉब्लम होने लग जाती है, हेयर लॉस, डेंड्रफ और भी तरह तरीके की। तो सॉल्यूशन आपके सामने है। जब भी आप सीटेड एक्सरसाइज करें तो आप टॉवल का यूज़ कर सकते हैं, आप अपने टी शर्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो इस मिस्टेक से सबसे ज़्यादा हेयर फॉल के चांसेस बढ़ते हैं। जब भी हम वर्कआउट करते हैं तो उसके जस्ट बाद हम शावर नहीं लेते हैं, जिससे वो स्वेट आपके बालों में स्टे करता है और जिससे आपको हेयर इश्यूज होने लग जाते हैं। तो आपको करना क्या है, जब भी आप वर्कआउट करें तो उस एक से दो घंटे के बीच में आपको शावर लेना है। ज़्यादा देर स्टे मत करना, वरना आपको हेयर इश्यूज होने लग जाएंगे।
ये थी वो तीन मिस्टेक्स जो आप डेली कर रहे हो, जिसकी वजह से आपको हेयर फॉल की दिक्कत हो रही है। ये छोटी-छोटी चीजें आपको हेयर फॉल की दिक्कत दे सकती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, इंस्टाग्राम पे मुझे जाके जरूर चेक करना और वीडियो यहाँ पे मुझे सब्सक्राइब कर देना।